करो और मरो का नारा किसने दिया था? सो करो और मरो का नारा दिया था महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? सो इसका राइट आंसर होगा, देखिए इसका राइट आंसर होगा चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल नहीं हुआ था। ग्लूकोमा एक बीमारी है। ग्लूकोमा किस चीज़ की बीमारी है? तो ग्लूकोमा आँख की एक बीमारी है। नेक्स्ट है एपीकल्चर संबंधित है। एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो एपीकल्चर आपको मालूम होगा किससे संबंधित है, सो मधुमक्खी पालन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए देखिए किलोवाट घंटा किसकी यूनिट है? किलोवाट घंटा किसकी यूनिट है? आप निश्चिंत ही क्वेश्चन करने का कोशिश कीजिएगा, किलोवाट घंटा किसकी यूनिट है? सो इसका राइट आंसर होगा ऊर्जा का। ऊर्जा। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? सो बैक्टीरिया की खोज जो किया था वो होगा Leeuwenhoek. Very very important question. Next question है, वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है। जो वायुमंडल गर्म होता है किस विधि से गर्म होता है? सूर्य की सीधी किरणें से, पृथ्वी के विकिरण से, या पृथ्वी के अंदर ऊष्मा से, पृथ्वी के घर्षण गति से। सो इसका राइट आंसर होगा रेडिएशन, पृथ्वी के विकिरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर क्या था? तो लोथल, लोथल गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है। भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है, किस किस राज्य का है? सो इसको राइट आंसर मतलब आप निश्चित ही करने की कोशिश कीजिएगा। सो इसका राइट आंसर होगा पंजाब, हरियाणा और राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे शरीर में रक्त का प्रतिशत लगभग कितना होता है? तो पूरे शरीर में रक्त का प्रतिशत होता है सात प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक फोकोसेल में प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। एक फोकोसेल में प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होती है, मतलब प्रकाश ऊर्जा किस ऊर्जा में परिवर्तित होती है फोकोसेल में? सो इसका राइट आंसर होगा electric energy, D. Next question है, समुद्री राष्ट्रीय पार्क अवस्थित है। समुद्री राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर अवस्थित है? सो इसका राइट आंसर तो देखना पड़ेगा। इसका राइट आंसर होगा ये देखिए रन की कच्छ, ये समुद्री राष्ट्रीय पार्क है। सो नेक्स्ट है, अलमाटी बांध किस नदी पे है? जो अलमाटी बांध है ये हमारा देखिए कृष्णा नदी पर होगा अलमाटी बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो मेरठ में विद्रोह का आरंभ हुआ था, कब हुआ था? तो अठारह सौ सत्तावन तो मालूम ही है, लेकिन तारीख भी आपको मालूम होना चाहिए, दस मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। आकाश में एक इंद्रधनुष में रंग का प्रसारण मुख्य रूप से होता है, किस कारण से आकाश के इंद्रधनुष में जो रंग का प्रकाश प्रसारण होता है? तो इसका राइट आंसर होगा, देखिए राइट आंसर होगा इसका देखिए सूर्य के प्रकाश के अपवर्तन या परावर्तन से। सो इसका राइट आंसर होगा, सॉरी, इसका राइट आंसर होगा सूर्य की रोशनी का फैलाव से जो है आकाश का ये होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए माइक्रोस्कोप को काम करते समय चश्मा पहने हुए व्यक्ति, माइक्रोस्कोप को काम काम करते हुए चश्मा पहने हुए व्यक्ति, अब इसका ऑप्शन में देखेंगे, माइक्रोस्कोप से मध्य से कुछ दूरी नहीं देख सकता, ऑप्शन बी है चश्मा पहने रहना चाहिए, ऑप्शन सी है चश्मा उतार देना चाहिए, ऑप्शन डी है चश्मा के साथ या बिना चश्मा का कर सकते हैं। सो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उसे चश्मा उतार देना चाहिए। यदि आप माइक्रोस्कोप से कुछ देख रहे हैं तो आपको चश्मा उतार देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सभी दूरी पर वस्तु मतलब सभी दूरी पर वस्तुओं को देखने के लिए आँख की क्षमता को कहा जाता है। सभी दूरी पर जो वस्तु को देखते हैं उसे आँख की क्षमता को क्या कहते हैं? सो इस आँख की क्षमता को कहेंगे, देखिए इसका राइट आंसर होगा ओकोमेडेशन, ओकोमेडेशन। बाकी सभी बीमारी है, हाइपरमेट्रोपिया, मायोपिया और दृष्टि, दूरबीन दृष्टि, दूरबीन तो बहुत चीज़ ऊपर मतलब बहुत दूर की चीज़ को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक चिन्ह का था? प्रतीक चिन्ह क्या था? सो इसका राइट आंसर होगा कलम और रोटी। नेक्स्ट है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ पर है? सो भारत का दक्षिणतम बिंदु जिसे आपको मालूम होना चाहिए, डायलॉग होता है कश्मीर से कन्याकुमारी। सो इसका राइट आंसर होगा डा बड़ा निकोबार। बड़ा निकोबार भारत का जो है दक्षिणतम एवं निचतम बिंदु है। नेक्स्ट है, देखिए परमाणु नाभिक में व्यवस्थ अवयव है, परमाणु के नाभिक में अवयव है। परमाणु के नाभिक में क्या होता है? जाहिर सी बात है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो चारों तरफ घूमता है, इसलिए परमाणु के नाभिक में क्या होगा? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजोला अनाबिना, अजोला एनाबिना का उपयोग डैश का फसल उगाने में उर्वरक के रूप में किया जाता है। एजोला एनाबिना, सो गेहूं, देखिए गेहूं, चावल, सरसों या कपास। सो इसका राइट आंसर होगा देखिए चावल। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सबसे बड़ा ग्रह है साइज के टर्म में बृहस्पति, और आपको सीक्वेंस भी होना चाहिए, बृहस्पति सबसे बड़ा है, उससे छोटा शनि है, अरुण वरुण, ये सीक्वेंस आप एक बार रट लीजिएगा। सो नेक्स्ट है, कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 की राजधानी उन्नीस सौ इकतीस की अध्यक्षता किसने की थी? जो कराची संवेशन अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का 1931 में, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? ये आपको मालूम होना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सो इसका राइट आंसर होगा Sardar Vallabh Bhai Patel. So next question है, इंदिरा गांधी इन, सॉरी, इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से कितना दूर है? इंदिरा पॉइंट जो है वो भूमध्य रेखा से लगभग कितना किलोमीटर दूर है? सो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, देखिए आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात बोले तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतपुरा की पहाड़ी किस राज्य में है? तो सतपुरा की जो पहाड़ी है वो हमारा जो राज्य है, देखिए दो दो ऑप्शन दे दिया है, मध्य प्रदेश ए और नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए डबल हेलिक्स संरचना की खोज किसने की थी? डबल हेलिक्स संरचना की खोज किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोनों, क्रिक और वाटसन दोनों ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खट्टे फल जैसे संतरा नींबू में होता है कौन सा अम्ल होता है? तो जाहिर सी बात है खट्टा फल में कौन सा होता है? सिट्रिक एसिड होता है, आपको मालूम होना चाहिए, तो सिट्रिक साइट्रिक एसिड। नेक्स्ट बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बंजर भूमि का सबसे बड़ा हिस्सा किस राज्य में है? सो जाहिर सी बात है आपको मालूम होना चाहिए राजस्थान चारों तरफ से हमारा रेगिस्तान से घिरा हुआ है, सो वही राइट आंसर होगा राजस्थान। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सो अंडमान और निकोबार द्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, है सैंडल पीक, जिसे बोलते हैं सैंडल। यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो किसको देगा? जाहिर सी बात है यदि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहता है तो वो उपराष्ट्रपति को देगा, वाइस प्रेसिडेंट को देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के पास आपात आपात अधिकार है, कितने प्रकार के आपात अधिकार हैं जो कि भारत के राष्ट्रपति के पास हैं? सो इसका राइट आंसर होगा तीन प्रकार के आपात अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्न में से कौन सी पद विटामिन, कौन सी मद विटामिन है? मद विटामिन, मद विटामिन ये मुझे भी नहीं मालूम है। सो इसका राइट आंसर होगा रिबोफ्लोविंग। रिबोफ्लोविंग जो है ना मद, कौन सी मद विटामिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कैसीन दूध होता है, कैसीन दूध होता है, दूध में क्या होता है कैसीन? वो होता है, वो होता है प्रोटीन। दूध में जो कैसीन होता है वो प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव त्वचा का रंग बनाता है, मानव त्वचा का रंग कौन बनाता है? सो मेना मेलानिन। प्रकाश संश्लेषण है, प्रकाश संश्लेषण कौन सी प्रक्रिया है? तो इसका राइट आंसर होगा, देखिए प्रकाश संश्लेषण एक ऑक्सीकारक और अवकारक प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में पहला चरण क्या है? तो प्रकाश संश्लेषण का पहला चरण, प्रकाश संश्लेषण क्या करता है? ये ऊर्जा बनाता है और शरीर मतलब विभिन्न प्रकार की ऊर्जा बनाता है। सो इसका राइट आंसर होगा प्रकाश के माध्यम से क्लोरोफिल वर्णक में इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन में हलचल, ये इसका राइट आंसर होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आँख और कान के नस जुड़े हैं, आँख और कान के नस जो जुड़े हैं किन से जुड़े हैं?
सेरिबेलम से या सेरिब्रम से, ये आपको देखना होगा। सो इसका राइट आंसर होगा देखिए सेरिबेलम से आँख। लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो अभी जो है लोकसभा का अध्यक्ष हमारे हैं ये है Om Birla. So next question की बात करें, गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? सो गुप्त वंश की स्थापना श्री गुप्त ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वेदों की ओर लौटो यह नारा किसने दिया था? सो दयानंद सरस्वती ने यह नारा दिया था कि वेदों की ओर लौटो। नेक्स्ट है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? सो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ये असम में है और एक सींग वाला गैंडा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वर्तमान में लोकसभा, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। और कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? हमारे शरीर में प्रतिरक्षा प्रदान करता है विटामिन के, रक्षा प्रदान करता है शरीर को। सो निम्नलिखित में कौन सा विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? सो विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत होगा गाजर। आप देखते रहिएगा दोस्तों। देखिए मानव शरीर में विटामिन ए का भंडार होता है किसमें? ये आप देखते रहिएगा। सो इसका राइट आंसर होगा यकृत में। यकृत में विटामिन ए का भंडार पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Indian film personality of the year award दिया गया है? Indian film personality of the year किसे दिया गया है? सो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, गलत हो गया, ए बी सी, ए और बी, मतलब हेमा मालिनी और प्रसून जोशी, इसी को दिया गया है personality award, Indian film personality award. Next question है, हाल ही में जारी वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त किया है? वैश्विक वैश्विक जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का रैंक है, ये देखिए भारत का रैंक है, ये देखिए 82। कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? हमारे शरीर में प्रतिरक्षा प्रदान करता है विटामिन के, रक्षा प्रदान करता है शरीर को। सो निम्नलिखित में कौन सा विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? सो विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत होगा गाजर। आप देखते रहिएगा दोस्तों। देखिए मानव शरीर में विटामिन ए का भंडार होता है किसमें? ये आप देखते रहिएगा। सो इसका राइट आंसर होगा यकृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का शिमला किसे कहते हैं? सो राजस्थान का शिमला कहेंगे माउंट आबू को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये है, अरब सागर की रानी किसे कहते हैं? सो अरब सागर की रानी कहेंगे कोचीन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग दिवस कब मनाया जाता है? जो विश्व योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है 21 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए मानव अधिकार उद्योग, मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? सो मानवाधिकार हैं आयोग, उसके अध्यक्ष अभी कौन है?
सो अभी उनके अध्यक्ष हैं अरुण कुमार मिश्रा, ये मानव अधिकार के अध्यक्ष हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात बोले तो विश्व ऊर्जा को या सॉरी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। सो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने के लिए प्रयोग किया जाता है विद्युत मोटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के सीईओ नियुक्त किए गए हैं। सो आईसीसी के सीईओ अभी जो नियुक्त किए गए हैं वो होगा जेफ्यू एलाडिस। ये याद रखिएगा दोस्तों, जियोफक जियोफक एलाडिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेरी वेरी important question है, याद रखिएगा, भारत मालदीव और किस देश के किस देश ने द्विवार्षिक त्रिपक्षीय तटरक्षण अभ्यास दोस्ती के पंद्रहवें संस्करण का मालदीव में आयोजन किया है? सो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, देखिए श्रीलंका। विदेश मंत्रालय ने हाल ही में किसे सूडान का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? विदेश मंत्रालय द्वारा हाल ही में सूडान का अगला राज नियुक्त नियुक्त किया गया है बी एस मुबारक को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नाभिकीय विखंडों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है ईंधन के रूप में, स्नेहक के रूप में या फिर क्या? सो इसका राइट आंसर होगा देखिए विमंद विमंदक के रूप में, विमंदक के रूप में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है।